जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों 25 मार्च से चैत्र नवरात्रि शुरू हो रहे हैं और इस नवरात्रि माता रानी आपकी हर उस इच्छा को पूरा करे जिसकी आप कामना करते हैं। तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 25 मार्च और 26 मार्च के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन पर, आपके दैनिक कार्यों पर कैसा होगा। तो दोस्तों, एक तो ये नवरात्रि के दिन हैं और बहुत ही शुभ दिन है, सिद्ध दिन ये माने जाते हैं। इसके साथ ही बहुत से अच्छे योग भी बन रहे हैं, अद्भुत योग बन रहे हैं जिनका प्रभाव आपके जीवन पर देखने को मिलेगा। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र होगा, क्या योग बनेगा। 25 मार्च की बात करते हैं। 25 मार्च शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है, यानी पहला नवरात्र है। रेवती नक्षत्र रहेगा, ब्रह्म नाम का योग बन रहा है, बुधवार का दिन है। सूर्य मीन राशि में है और चंद्रमा भी मीन राशि में है। 26 मार्च की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि, दूसरा नवरात्र, अश्विनी नक्षत्र, इंद्र नाम का योग, गुरुवार का दिन, सूर्य मीन राशि में है और चंद्रमा मेष राशि में है। तो और इस दिन देखिए अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है। दोनों ही दिन बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं और ग्रह नक्षत्रों की स्थिति भी अच्छी है, जिसके आधार पर हम इन दो दिनों की चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इन दो दिनों में चंद्रमा आपके चौथे और पांचवें भाव में होंगे। पांचवें भाव में शुक्र भी विराजमान है और यहाँ जो चौथा भाव है उसमें सूर्य विराजमान है। तो सूर्य के साथ युति हो रही है चंद्रमा की और शुक्र के साथ भी युति हो रही है चंद्रमा की। स्थितियाँ काफ़ी अच्छी हैं, तो चलिए जान लेते हैं विस्तार से। ये जो समय होगा ये देखिए आपके लिए खुशी और संतुष्टि भरा समय होगा। ये दिन आपके लिए अपने परिवार में वक्त बिताने का होगा। यहाँ देखा जाएगा कि आपका धैर्य और आपकी इच्छा शक्ति कितनी है और उसके बल पर ही आप अपने इन दिनों को व्यतीत कर पाएंगे। देखिए, घर में रहने का मौका मिला है और साथ ही नवरात्र शुरू हो रहे हैं। ऐसे में पूरे विधि विधान से आप माँ दुर्गा की उपासना कर सकते हैं, भक्ति कर सकते हैं, अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। ये समय अपने परिवार के साथ एंजॉय करने का है, अपने परिवार के साथ वक्त बिताने का है। तो इस वक्त को ऐसे ही न जाने दें, बोरियत ना रखें, धैर्य बना कर रखें, क्योंकि ये समय है धैर्य बना कर रखने का। अगर आप वर्क फ्रॉम होम की स्थिति में हैं और आप घर पर बैठकर काम कर रहे हैं तो आपको लगेगा कि वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो गया है और आराम करने का टाइम नहीं मिल रहा है। तो आपको अपने काम को नियंत्रण करना होगा, अपने काम की गति पर ध्यान देना होगा। बाधाएं हैं लेकिन भाग्यवश वो ज़रूर ठीक होंगी और आप आगे बढ़ते हुए भी खुद को देख पाएंगे।
देखिए, अगर आप एक प्रॉपर्टी डीलर हैं, ऐसे किसी काम से जुड़े हैं, तो ये समय ज़मीन जायदाद बेचने की तैयारी आप कर रहे हैं तो अच्छा दिन है आपके लिए। कोई अच्छे ग्राहक मिल सकते हैं इस समय। ज़मीन खरीदना, बेचना, उसके लिए अच्छे लोगों से मुलाकात हो सकती है। तो दिन अच्छा है, सुनिश्चित कर लें, अपनी सभी चीज़ों की तैयारी आप करके रखें और जैसे ही मौका मिलेगा, जैसे ही समय थोड़ा सा ये बदलेगा तो आपके लिए अच्छी स्थितियाँ बनेंगी। देखिए, दोनों ही दिन मंगलकारी हैं, दोनों ही दिन लेन देन में सावधानी रखनी है। किसी तरह प्रकार की लेन देन की स्थितियों से आपको ज़रूर बचना होगा। अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं, ज़मीन जायदाद पर निवेश करना चाहते हैं, तो सारी चीज़ों की तैयारी करके रखें, थोड़े समय का इंतज़ार करें क्योंकि अभी समय लाभप्रद नहीं है। इस पर अभी और थोड़ा सा आप शोध कर लें क्योंकि ऐसी चीज़ें थोड़ा धैर्य बनाकर आपको करनी है। इन दिनों में आपको थोड़ी सी सावधानी रखकर यहाँ चलना होगा। देखिए, अच्छे दिन दोनों ही रहेंगे। प्रेम जीवन में रोमांच के अवसर मिलेंगे, अपनी प्रिय के साथ अच्छा समय बिता पाएंगे, माता पिता के साथ अच्छा समय बिता पाएंगे। दाम्पत्य जीवन के लिहाज से तो दोनों ही दिन बहुत अच्छे हैं। माता की सेहत का आप ज़रूर ध्यान रखें। माता की सेहत में अगर गिरावट है तो ज़्यादा ध्यान आपको उनका रखना होगा। परिवार में किसी बात को लेकर गलतफहमियां चल रही थी तो गलतफहमियां दूर हो सकती हैं। जो रिश्तों पर एक धूल पड़ी हुई थी वो धूल अब हटेगी। काम काज का सिलसिला अभी थोड़े ऐसे ही रहने वाले हैं। देखिए, अगर आप व्यापार करते हैं, नौकरी करते हैं, दुकानदारी करते हैं, डेली आय वाले लोग हैं जो, उनके लिए अभी थोड़ा धैर्य रखने का समय है। आप थोड़ा सा धैर्य बना कर रखें। देखिए, ये सब कुछ जो अभी इन दिनों में चल रहा है, आप काम पर नहीं जा पा रहे हैं, आप काम नहीं कर पा रहे हैं, तो आपकी दिनचर्या थोड़ी सी अलग हो गई है। लेकिन ये सब भी हमारे जीवन का ही ज़रूरी हिस्सा है और ये सब जो काम हो रहे हैं ये हमारे लिए ही, हमारे देश के लिए, हमारे अपनों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इनमें अपना सहयोग दें, अपने परिवार पर ध्यान दें, अपने घर में बैठें, कुछ जो घरेलू कार्य हैं उन पर ध्यान दें, बच्चों पर ध्यान दें। तो इन स्थितियों में आपको अपना रूटीन भी बदलना पड़ेगा ताकि आप अच्छे से इन दिनों को व्यतीत कर सकें, वरना परिवार में उतार चढ़ाव की स्थितियां बन सकती हैं। आगे आने वाला समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। फिर से गाड़ी पटरी पर दौड़ेगी और आप फिर से अपने काम पर लौट सकेंगे। इस समय आपकी सूझबूझ आपके काम आएगी। और अगर परिवार में कोई दिक्कतें चल रही हैं तो उन दिक्कतों का सामना करें, उनसे निपटने का काम आपको शुरू करना है। एक तो अगर आप अपने करियर की तरफ खास ध्यान नहीं दे पा रहे हैं तो कोई बात नहीं है, आप आने वाला समय आप ज़रूर निश्चित रूप से अपने करियर को संभाल पाएंगे, आगे बढ़ा पाएंगे। कृषि या प्रकृति से जुड़े जो लोग हैं उनके लिए समय लाभदायक है।
परेशानियों को दूर करने में आपके दोस्त इस समय आपकी मदद के लिए सामने आ सकते हैं। ये समय तो अनुकूल है, बस निर्भर करता है कि आप इस समय को किस नज़रिए से देखते हैं। इस समय देखिए, आप अगर वर्क फ्रॉम होम के उसमें बैठे हैं तो आपको लाभ की स्थितियाँ भी बनती हुई दिखाई देंगी, धन प्राप्ति के योग भी आपके लिए बनते हुए दिखाई देंगे। आपको अपना मूड सुखद रखना होगा, रोमांटिक रखना होगा, जो आपके लिए इन दिनों में अच्छी बाहर कर सके। आप धार्मिक कार्यक्रमों का हिस्सा बन सकते हैं, अपने परिवार में धर्म कर्म के कामों से जुड़ सकते हैं और इसके लिए ये खुशनुमा क्षण होंगे जो अपने परिवार को आप बांध कर रखेंगे। इस समय देखिए, प्रेम के मोमेंट्स आपको संजो कर रखने होंगे। कुछ ऐसे मोमेंट्स आपकी ज़िंदगी में आने वाले हैं जो आपके लिए खुशहाली देंगे। जो लोग साझेदारी में काम करते हैं और उन वो काम कर भी रहे हैं तो उन्हें लाभ होगा। आप कारोबार को बढ़ाने के लिए कुछ योजनाएँ बना रहे हैं तो उनको नोट करके रखें। अपने इस समय घर के लोगों को सलाह मशवरा देते रहें और बुज़ुर्गों का खास तौर से आप ध्यान रखें तो अच्छा रहेगा। अगर आप पहले से स्वास्थ्य संबंधी किसी बीमारी से पीड़ित हैं, कोई स्वास्थ्य खराब था तो उसमें सुधार होता हुआ आपको दिखाई देगा। देखिए, अगर किसी के साथ संवेदनशील रिश्ते हैं तो उन रिश्तों को याद करें, बातचीत करें, ध्यान रखें किसी भी तरह की गलतफहमी ना हो पाए। पहले कहने से पहले सब कुछ ध्यान से सोच लें और उसके बाद अपने साथी की बातों को भी ध्यान से आपको सुनना होगा। देखिए, ये ऐसा समय है, नवरात्रि चल रहे हैं और इस नवरात्रि के दिनों में आप अपनी राशि के अनुसार माता का स्मरण कर सकते हैं, माता की उपासना कर सकते हैं, जो आपके लिए लाभदायक रहेगी। धनु राशि के लोगों के लिए चंद्र घंटा माँ की उपासना करना सबसे अधिक लाभदायक है उनकी राशि के अनुसार। आप इन नौ दिनों में चंद्र घंटा माँ की उपासना करें और उनसे संबंधित मंत्रों का जप करें, अनुष्ठान करें। देखिए, घंटा प्रतीक है उस ब्रह्मनाद का जो साधक के भय और विघ्नों को ध्वनि से नष्ट कर देता है। तो राशि के अनुसार आपको इनकी उपासना करनी चाहिए। ये नौ दिन ऐसे हैं जिनमें सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग, ब्रह्म योग, अमृत सिद्धि योग इतने शुभ योग बन रहे हैं। इसीलिए कहा कि ये जो नौ दिन है ये अद्भुत दिन है। अगर आपके जीवन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई परेशानी चल रही है तो इन नौ दिनों में आप उनको दूर कर सकते हैं। इस समय माता पृथ्वी पर विचरण करती है और अपनी ऊर्जा से सराबोर करती है और ऐसे में शुभ योग आ जाए तो क्या कहने। और इन दिनों में देखिए शुक्र का भी राशि परिवर्तन होगा, तो स्थितियाँ कैसी भी हों लेकिन आप पूरे विधि विधान से माता का आशीर्वाद लें, उनकी पूजा अर्चना करें। व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, व्रत नहीं रखते हैं अपने स्वास्थ्य के ध्यान में रखते हुए आप व्रतों का पालन, व्रत रखने का पालन करें। नहीं तो आप ऐसे भी सुबह शाम माता की आरती कर सकते हैं और उनकी मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं, उनके प्रिय भोग आप लगाएं और खुद भी ग्रहण करें। तो ये देखिए समय है कि आप अपने घर पर रहकर सभी कामों को करें।
देखिए, कभी-कभी स्थितियाँ जो है वो नाजुक होती हैं। एक बार फिर से मैं आप सभी से ये निवेदन करना चाहूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने घर पर बिताएं, अपने छोटे बच्चे, बड़े बच्चे सभी का ध्यान रखें, बाहर कम से कम निकलें। खासतौर से बुज़ुर्गों का तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है, बुज़ुर्गों को बाहर जाने की परेशानी ना हो इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि ये देखिए हमारे देश के हित में भी है, जनहित में भी है और परिवार के हित में भी है। अगर हम इन सभी नियमों का पालन करते हैं तो हम हर किसी बड़ी से बड़ी परेशानी को भी दूर भगा सकते हैं। और ये ऐसा ही समय है जब हमें अपने धैर्य का परिचय देना है, अपने जो घर में रहना है वो हमारे लिए भी सुरक्षित है और दूसरे लोगों के लिए भी सुरक्षित है। तो अपनी सुरक्षा के लिए घर में रहें, बाहर बिल्कुल ना निकलें। हमें इस जंग को जीतना है और हम जीत भी जाएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।